इंडिया और अफगानिस्तान का मुकाबला खेला गया, इंडिया ने क्लीन स्वीप किया अफगानिस्तान को। इंडिया के प्लेयर्स की तो बहुत तारीफ हो रही है, Rohit Sharma, विराट कोहली, इन सारे शिवम दुबे, इन सारे प्लेयर्स की हर कोई तारीफ कर रहा है, लेकिन अफगानिस्तान ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। अफगानिस्तान में हर किसी को पता है कि बैटिंग डेप्थ नहीं है, वो अपने स्पिन अटैक की वजह से जाने जाते हैं, लेकिन अफगानिस्तान का एक खिलाड़ी जो सारे ही मुकाबलों में चट्टान की तरह खड़ा रहा टीम इंडिया के सामने, वो खिलाड़ी कोई और नहीं है बल्कि gulbadin naib है।
बिल्कुल टीम इंडिया के स्टार रहे हैं Rohit Sharma और साथ ही साथ Rinku Singh, लेकिन अफगानिस्तान के भी स्टार रहे हैं गुलबदीन और साथ ही साथ मोहम्मद नबी। एक 212 का ये स्कोर था श्वेता, किसी को नहीं पता था कि क्या अफगानिस्तान ये चेस करने वाली है, लग ही नहीं रहा था किसी को। इनफैक्ट हम भी जब लाइव पर बैठे थे हम भी यही कह रहे थे कि ये बहुत मुश्किल होने वाले है अफगानिस्तान के लिए, क्योंकि अफगानिस्तान का हाईएस्ट टोटल ही 200 से भी कम था, तो किसी को नहीं लग रहा था कि 200 पार भी क्या अफगानिस्तान की टीम जाएगी। लेकिन जैसा श्वेता ने हाईलाइट करा, एक यंगस्टर वहां पे आता है जिसका नाम है गुलबदीन और कमाल की वहां पे बैटिंग करता है अफगानिस्तान टीम के लिए। और ना सिर्फ इस मैच में श्वेता बल्कि दूसरे मैच में भी गुलबदीन ने हाफ सेंचुरी मारी और तीसरे मैच में भी हाफ सेंचुरी मारी। और किसके सामने? टीम इंडिया, यानी कि one of the best bowling lineup के आग सामने गुलबदीन ने कमाल की हाफ सेंचुरी मारी। पहले मैच में गुलबदीन को बैटिंग में ऊपर नहीं भेजा गया था, लेकिन दूसरे मैच की पिटाई के बाद जो गुलबदीन ने करी थी उसके बाद भरोसा दिखाया गुलबदीन पर, और फिर तीसरे मैच में गुलबदीन ने उस भरोसे को पूरा भी करा और अच्छी बैटिंग दिखाई।
बिल्कुल, और सबसे बड़ी शॉकिंग न्यूज ये है ध्रुव कि मतलब कि gulbadin naib जो कि IPL 2024 के ऑक्शन में आए थे, लेकिन वो अनसोल्ड गया और उनका बेस प्राइस कितना था? सिर्फ और सिर्फ 50 लाख रुपए था। अगर उन्हें कोई भी फ्रेंचाइजी खरीद लेती तो ये घाटे का सौदा तो मेरे हिसाब से नहीं होता।
बिल्कुल
इसी चीज को लेके ravichandran ashwin जो कि भारत के प्राइम स्पिनर है, उन्होंने सवाल उठाया है और आईपीएल फ्रेंचाइजी पे निशाना साधा है।
बिल्कुल, Ashwin ने एक ट्वीट करा है गुलबदीन को लेकर और कहीं ना कहीं आईपीएल की सभी फ्रेंचाइजी को ये एक रियलिटी चेक दिया है यहाँ पे Ashwin ने। इस ट्वीट में अगर देखें तो Ashwin का ये ट्वीट है जहां पे उन्होंने कहा है कि Gulbadin Naib says notice me please will you, I am a finisher from Asia with a base price of 50 lakh. India versus Afghanistan का हैशटैग यूज करा। Fantastic batting to get this game to a super over. और कहीं ना कहीं श्वेता वेरी इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे हाईलाइट करी Ashwin ने कि एशियन फिनिशर हैं एक gulbadin naib जिनको जिनका बेस प्राइस 50 लाख है, लेकिन फिर भी इस आईपीएल के ऑक्शन में अनसोल्ड रहे थे गुलबदीन। और हमें पता है अफगानिस्तान की टीम जिनके अगर आप स्टार प्लेयर्स की बात करेंगे राशिद खान, मोहम्मद नबी और अब गुलबदीन का भी नाम उसमें ऐड होने वाला है। लेकिन सबसे बुरी खबर तो यही है कि गुलबदीन किसी भी फ्रेंचाइजी के साथ नहीं है, अनसोल्ड रहे थे इस ऑक्शन में।
बिल्कुल, हमने ओडीआई वर्ल्ड कप में देखा था कि अजमतुल्लाह ओमरज़ई ने क्या फंटास्टिक परफॉर्मेंस किया था, ऑलराउंडर थे, बॉलिंग में भी कंट्रीब्यूशन दिया था, बैटिंग में भी कंट्रीब्यूशन दिया था। इस वजह से जब वो ऑक्शन में आए तो जीटी ने उन्हें 50 लाख की बेस प्राइस पे खरीद लिया, लेकिन जब गुलबदीन आए तो किसी ने इनके टैलेंट को नोटिस ही नहीं किया और उन्हें अनसोल्ड जाने दिया।
बिल्कुल।
अगर आईपीएल ऑक्शन इस मुकाबले के बाद या फिर इस सीरीज के बाद होता तो gulbadin naib डेफिनेटली कोई ना कोई फ्रेंचाइजी इन्हें खरीद लेती और इनका सिर्फ बेस प्राइस नहीं बल्कि करोड़ों की बोलियां लगती इन पर।
बिल्कुल सही कहा श्वेता। एंड इनफैक्ट ना सिर्फ आईपीएल फ्रेंचाइजी में बल्कि इनकी खुद की टीम ने इन्हें कुछ खास प्रायोरिटी नहीं दी। पहले मैच में गुलबदीन को बैटिंग में नहीं भेजा गया, मतलब भेज सकते थे ऊपर लेकिन वो प्रायोरिटी नहीं दिखाई।
भेज सकते थे, हाँ
फिर गुलबदीन ने खुद प्रूफ करा, दूसरे मैच में हाफ सेंचुरी मारी और तीसरे मैच में हाफ सेंचुरी में 200 प्लस का स्ट्राइक रेट था गुलबदीन का। तो चलिए आईपीएल ना सही बट एक चीज तो कंफर्म है कि गुलबदीन जरूर खेलने वाले हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024, क्योंकि अफगानिस्तान में उन्होंने प्रूव करके दिखाया है कि टीम के लिए मैं फिनिश कर सकता हूं। क्योंकि श्वेता किसी को नहीं लग रहा था कि 212 का टारगेट अफगानिस्तान जैसा बैटिंग लाइनअप जो है चेस कर देगा ऑलमोस्ट।
बिल्कुल, एक टाइम पे तो रन रेट इतना ज्यादा चल रहा था कि लग ही नहीं रहा था। हम तो मान के बैठ गए थे कि भाई इंडिया ये मुकाबला लेके जा रही है और बड़ी आसानी से लेके जा रही है, अफगानिस्तान को कर रही है थ्री जीरो से क्लीन स्वीप। लेकिन जो मतलब होता है ना कि जज्बा दिखाया gulbadin naib ने, जो हिम्मत दिखाई, चट्टान की तरह खड़े रहे, लास्ट तक खेले, Super Over में भी आए, लेकिन हालांकि इतनी ज्यादा बल्लेबाजी नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी Super Over तक मुकाबला ले जाने का अगर किसी को क्रेडिट दिया जाएगा तो वो gulbadin naib को ही दिया जाएगा।
बिल्कुल सही कहा श्वेता। और आईपीएल में अगर गुलबदीन होते तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी खबर होती, क्योंकि राशिद खान, मोहम्मद नबी, इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंसेस से नाम कमाया है आईपीएल में और कहीं ना कहीं वो बहुत बड़ा मेजर कारण है कि फिर अफगानिस्तान भी इस cricket सीन में बहुत डोमिनेशन दिखाने लग गई और फिर अफगानिस्तान को अब एज अ प्रॉपर टीम देखने लग गए लोग।
हम्म।
पहले बॉलिंग की बात होती थी, अब तो बैटिंग की भी बात होगी। गुलबदीन, मोहम्मद नबी, कमाल की उन्होंने बैटिंग, एक फिनिशर मिल गया अफगानिस्तान टीम को अगर सिंपली आपको समझाए, और वो है जिनका नाम है गुलबदीन। और बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports. Like share subscribe Toofan sports.